question number 8 using the rearrangement property find the sum 4 part है इसके आपको rearrangement property use करनी है और क्या निकालना है sum देखे ये जो number लिख्थे हुए है ये जो rational number है इनमें denominator देखे ये 3 है ये 5 है अगर मैं इन दोनों को add करूँ तो LCM लेना पड़ेगा लेकिन अगर इसे और इसे add करोगे तो LCM नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि denominator सेम है और ऐसे ही 5 और 5 इनको add करने में आपको नहीं करना पड़ेगा है ना तो ये rearrangement property कुछ भी नहीं है आप ज़रा इधर देखे कैसे करना है इसको first part हमारा ये रहा तो हम क्या करेंगे इसे और इसे एक साथ लेग देंगे कैसे 4 upon 3 और फिर plus minus का 2 upon 3 और इसे bracket में डाल दो अब फिर plus का लगाओ symbol और ये और ये अगले bracket में डाल दो कितना 3 upon 5 और plus minus का 11 upon 5 ठीक है इतनी बात क्लियर हुई तो आपको पहले इसे solve करना है तो plus minus minus यानि कि 4 upon 3 minus का 2 upon 3 और plus 3 upon 5 plus minus minus का 11 upon 5 ठीक है अब आप देखिए कि denominator सेम है तो एक बार लिख दो 3 और उपर वाली जो है numerator उनको डारेक्ट ऐसे लिख दो ठीक है और plus सेम काम आप यहाँ पर भी करोगे एक बार 5 और 3 minus 11 अब solve कर दो 4 में से 2 गए कितना बचा 2 upon 3 प्लस इसको solve करोगे तो यह plus का है यह minus का है तो plus minus minus तो minus का 8 बचेगा और upon 5 ठीक है अब देखिए plus minus minus तो आप 2 upon 3 में minus करेंगे 8 upon 5 अब देखिए 3 और 5 का LCM कितना आएगा 15 इस 3 को 15 बनाने के लिए 5 से multiply और उस 5 की 2 में तो कितना हुआ 10 minus 5 को 15 बनाने के लिए 3 से multiply और 3 की 8 से तो कितना 24 ये plus का है ये minus का है plus minus minus तो minus होगा तो 24 में से 10 गए तो 14 बचा और upon 15 लेकिन देखो 24 बड़ा है 10 से तो symbol 24 का आएगा तो 24 के आगे minus है इसलिए minus का 14 upon 15 समझ में आए आपको next part देखिए देखिए question हमारे सामने है और rearrangement property यूज़ करने थी देखिए ये 3 है और 3 के table में 6 आता है तो इनको एक पास एक तरफ लिख लो तो minus का 8 upon 3 ये ऐसे लिखा इसमें add करना है कितना ये वाला कितना है ये minus का 11 upon 6 इसे एक bracket में डालो और फिर add और देखो ये वाली और ये वाली rational number एक bracket में डालो तो ये कितना है minus का 1 upon 4 और इसमें add करना है हमें कितना ये वाला 3 upon 8 ठीक है अब देखे ये plus है ये minus है तो plus minus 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 का 8 upon 3 और minus का 11 upon 6 इसको एक bracket में और plus ये ऐसे रहा minus का 1 upon 4 और plus का 3 upon 8 अब देखे 3 और 6 का LCM 6 ही आएगा तो 6 लिखा इस 3 को 6 बनाने के लिए 2 से multiply है और 2 की minus 8 से तो minus का 16 फिर ये minus 6 ही ये है 6 बनाने के लिए 1 से और 1 की 11 से तो ये ही आया और plus इन नोनों का LCM कितना आएगा 8 4 को 8 बनाने के लिए 2 से multiply है उस 2 की minus 1 से तो minus का 2 plus 8 को 8 बनाने के लिए 1 से 1 की 3 से तो 3 अब देखें minus minus plus तो आपको add करने है लेकिन symbol minus का ही आएगा क्यों? क्योंकि 16 बढ़ा है 16 के आगे symbol minus का है तो बड़े वाले का symbol आता है आप ऐसे याद रखिए तो 6 और 1 7 और 1 और 1 2 upon 6 और ये minus का और ये plus minus plus minus तो minus करना है आपको 3 में से 2 गया कितना बचा? 1 symbol बड़े वाले का आता है तो 3 प्लस का है इसलिए plus का 1 upon 8 ठीक है? अब देखे ये minus है ये plus है तो आपको minus करना पड़ेगा है न? तो 6 और 8 का LCM कितना आएगा? देखे 8 2 जा 16 तो 24 आ रहा है ठीक है? आप निकाल सकते हो इसका ऐसे देख लो 6 और 8 LCM लेना है तो 2 की टेबल से 3 और ये 4 2 की टेबल से 2 ये 3 2 की टेबल से 1 ये 3 और 3 1 जा 3 तो देखे 2 तू जा 4 2 जा 8 3 जा 24 ठीक है? तो 24 हमने रहे लिया 6 को 24 बनाने के लिए कितने से करना पड़ेगा? 4 से multiply और फिर 4 की 27 में तो कितना आएगा? 108 ठीक है? multiply कर लेना आप 27 4 जा ठीक है? 108 आएगा और प्लस 8 को 24 बनाने के लिए 3 से multiply 3 की 1 से तो 3 अब ये minus का है और ये plus का है तो plus minus minus तो आपको minus करना है तो कितना बचेगा? minus का 105 upon 24 अब देखें मैं इसको lowest term में reduce करूँगा तो पहले मैं देखता हूँ यहाँ 5 है तो 2 से यह divisible नहीं है तो छोड़ो फिर चेक करते हैं 3 से तो sum of digit कितना आना चाहिए? 3 का multiplier देखो ये 6 आ रहा है इनका add 1 प्लस 0 प्लस 5 6 आया 6 3 की टेबल में आता है तो ये जा रहा है 3 से divisible ये भी जा रहा है तो 3 की टेबल से अगर मैं cut करता हूँ तो ये minus का 35 आएगा और ये 8 आएगा ठीक है? यही answer है चलते है next part पर आपको इनको भी add करना है तो देखिए सबसे पहले मैं अगर देख हूँ इनको तो ये 20 है और ये 10 है तो इनको एक साथ लिखो तो minus का 13 upon 20 में add कर लो कितना? 7 upon 10 और इसे एक bracket में डाल दो ये और ये हमने एक bracket में डाल दिये फिर plus करो और ये और ये अगले bracket में 11 upon 14 में add करना है minus का 5 upon 7 क्यों ऐसा क्यामने? तो भी देखो 7 की table में ये आता है और इसकी table में ये आता है ठीक है? इसलिए इनको एक साथ लिख लिए यही rearrangement property है अब देखिए इन दोनों का LCM कितना आएगा? 20 ये 20 है इसको 20 बननाने के लिए 1 से multiply और 1 की minus 13 से तो minus का 13 ठीक है? अब ये 10 है 10 को 20 बनने के लिए 2 से multiply और 2 की 7 से तो plus का 14 प्लस इन दोनों का LCM आएगा 14 14 को 14 बननने के लिए 1 से multiply 1 की 11 से तो 11 और ये प्लस है 7 को 14 बननने के लिए 2 से multiply और 2 की minus 5 से है तो कितना आया? minus का 10 ठीक है? अब देखिए ये minus है ये plus है plus minus minus होगा तो 14 मैंसे 13 गया तो कितना बच्चा? 1 upon 20 symbol उसका आएगा जो बड़ा होगा बड़ा कौन है 14 उसके आगे positive है तो ये ही आ गया plus देखे ये plus minus हो जाएगा तो 11 मैंसे 10 गया है तो कितना बच्चा? 1 बच्चा upon 14 ठीक है? अब देखिए मैं इसका और इसका LCM लेता हूँ तो 20 और 14 का LCM लोगे तो टू की टेबल से ये 10 और ये 7 तो कि टेबल से ये 5 और ये 7 तो 5 टेबल से ये 1 और ये 7 और 7 की टेबल से ये दोनो 1 ठीक है? अच्छा अब देखो टू टू जा फूर फॉर फाइव जा 20 और 27 जा 140 तो LCM कितना आ गया है 140 अब 20 को 140 बनाना है तो किस से मल्टिप्लाइ करना ही पड़ेगी 7 से तो 7 लिख दो प्लस 14 को 140 बनाने के लिए 10 से मल्टिप्लाइ और उस 10 की 1 से तो यह आया अब देखिए दोनों प्लस के 7 और 10 17 अपॉन 140 यही हमारा क्या है आंसर चलते हैं next पार पर तो इस वाले पार्ट में हम क्या करेंगे इससे और इससे एक साथ लिखेंगे क्यों क्योंकि यह दोनों सेम है तो माइनस का 6 अपॉन 7 में एड़ करना है आपको कितना माइनस का 15 अपॉन 7 इसे एक ब्रैकेट में रख लो एड़ करना है इन दोनों को आप अगले ब्रैकेट में रखो तो माइनस का 5 अपॉन 6 में एड़ करना है कितना माइनस का 4 अपॉन 9 अब देखिए थोड़ा सिं अपॉन सब और फिर एड और इसी तरीके से आप इसको भी कर लें माइनस का 5 अपॉन 6 और प्लस माइनस माइनस का 4 अपॉन 9 ठीक है अब देखें आप क्या करें इन दोनों के डिनोमेटर सेम है तो एक बार लिखेंगे और नुमेरेटर डारेक्ट ऐसी लिख देंगे फ्लस इन दोनों के डिनोमेटर डिफरेंट है LCM लों इनका तो 6 और 9 का LCMI अपने के देख लेना 6 को 18 बनाने के लिए 3 से मल्टिप्लाए और 3 की माइनस 5 से माइनस का 15 फिर माइनस 9 को 18 बनाने के लिए 2 से और 2 की 4 से तो कितना 8 ठीक है अब देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा दोनों को आप एड़ कर लेंगे तो कितना आएगा 21 सिंबल उसका आता है जो बड़ा है बड़ा 15 है इन मैंसे उसके आगे माइनस है तो आप माइनस लगाएंगे अपॉन 7 फिर प्लस इन दोनों को आप सॉल्व करेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो 15 और 8 कितना हुआ 23 तो आप 23 लिखेंगे उपर और सिंबल उस प्लस माइनस क्या होता है माइनस तो माइनस का 21 अपॉन 7 और यह माइनस हो जाएगा और 23 अपॉन 18 ठीक है अब आप क्या करें इनका LCM ले ले 7 और 18 का LCM ले ले दौनों को प्राइम नंबर है तो डारेक्ट मल्टिप्लाइ करके मिल जाएगा तो कितना आएगा 126 एटीन सेव पड़ेगा और 18 की 21 से 18 की मल्टिप्लाइ है 21 से करनी है तो आएगा 18 इन्टू 36873 ठीक है मल्टिप्लाइ हो गई तो माइनस का 378 माइनस 18 को 126 बनाने के लिए 7 से मल्टिप्लाइ है और 23 की आपको 7 से करनी पड़ेगी तो 1 2 ठीक है यह आया 161 अब आप क्या करें देखें यहां माइनस हैं दोनों तो एड़ हो जाएंगे इकॉल का सिंबल आप लेकर चलते रहें इन दोनों को एड़ करना है तो 378 मैंसे 161 एड़ करना है तो यह 9 3 5 539 तो माइनस का 539 अपॉन 126 अब आपको इसको लुएस टम में रिडियूस करना है तो देखो मैं अगर इसको देखू तो यह 2 की टेबल से नहीं जा रहा तो हम 2 से नहीं कट करेंगे दोनों कट होने चाहिए फिर 3 से चेक करते हैं तो 3 से उपर वाला नहीं जा रहा लेक हैं तो 7 से अगर मैं करता हूं तो 7 7 7 जा 49 और 7 और 7 से इसको करते हैं तो यह कितने बाहर जा रहा है 18 बाहर तो हमारा आंसर क्या है हुआ माइनस का 77 अपॉन 18 यही हमारा आंसर है चलते हैं आप नेक्स वैशन पर